नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मनमोहन। स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको four digit seven segment module के ऊपर किस तरह से हम टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी देख सकते हैं ये बताऊंगा। डीएचटी सेंसर का इसमें हम यूज़ करेंगे और आप देख सकते हैं यहाँ पर कि टेम्परेचर जो है शो हो रहा है 36 डिग्री सेल्सियस। ओके, इसे फ़ारेनहाइट में भी हम देख सकते हैं, थोड़ी सी प्रोग्रामिंग में चेंजेस करनी होगी और साथ ही में इसमें ह्यूमिडिटी भी देख सकते हैं। जी हाँ, आप देखेंगे अभी मैं अगले स्क्रीनशॉट में आपको यहाँ पर ह्यूमिडिटी दिखा रहा हूँ जो कि है यहाँ पे 47%। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सी और एच जो अल्फ़ाबेट है वो भी दिखाई दे रहा है और यहाँ पर जो है ये नंबर्स जो है वो भी दिखाई दे रहे हैं Sevensegment में। तो नंबर्स दिखाने के लिए तो मैंने पहले वीडियो बना चुका हूँ किस तरह से हम Sevensegment पे कोई नंबर डिस्प्ले कर सकते हैं। ठीक है, और इस वीडियो में जो है मैं आपको टेम्परेचर डिस्प्ले करना सिखाऊंगा Sevensegment पे। देखिए ये हमारा फोर चैनल वाला जो है फोर मॉड्यूल वाला Sevensegment है। ठीक है, ये कंप्लीट एक ही बॉडी के अंदर चार सेवन सेगमेंट्स होते हैं। अभी देखिए यहाँ पर जो है सेगमेंट बिखरे हुए हैं, ए बी, यहाँ पर सी, ये डी और ई देखेंगे आप तो यहाँ पर है और एफ इधर वापस ऊपर दे दिया है। ठीक है, तो इस तरह सारे Sevensegment जो है बिखरे हुए हैं। अगर हम इससे अलग-अलग Sevensegment लेकर अगर हम बनाना शुरू करते हैं तो हम जो है हमारी वायरिंग भी इजी होती है और पिन जो हम देते हैं Arduino पर वो भी हम सीक्वेंस में दे देते हैं, ए बी सी डी को कंटिन्यूस पिन्स दे देते हैं। ठीक है, तो अगर यहाँ पर मैं जो है ये वायरिंग करूँगा तो बहुत ज़्यादा मैसअप हो जाएगा, इसलिए मैं क्या करता हूँ यहाँ पर केवल Arduino के पिन नंबर्स लिख देता हूँ और उस पर वायर कनेक्ट कर देता हूँ। आप अच्छी तरह से पूरी तरीके से इन वायरिंग को ध्यान से करेंगे। ठीक है, तो हम बी को जो है पिन नंबर टू पर जोड़ते हैं। देखिए हमें क्या करना है कि ये जो पिन नंबर टू है ये, ठीक है, इसे हम यहाँ पर बी से जोड़ देंगे जो पहली पिन है। ठीक है, अब जो ये डी थ्री है इसे हम पिन नंबर थ्री पर जोड़ देंगे। ठीक है, अभी हम केवल सीक्वेंस में मतलब लाइन से हम वर्क कर रहे हैं। ठीक है, तो जो भी पिन अलॉट हो रही है वो रख लेंगे। उसके बाद हम प्रोग्राम में चेंजेस कर देंगे कि कौन सा सेगमेंट या कौन सा डिजिट कौन सी पिन पर है। ठीक है, उसी तरह ए को सिक्स पर, सिक्स यहाँ पर है आप देख सकते हैं। उसी तरह डी वन जो डिजिट है उसे सेवन पर, पिन नंबर सेवन पर यहाँ पर, ओके, तो यहाँ पर डी वन जोड़ देंगे। ठीक है, ये डिजिट वन है, डिजिट वन टू थ्री जुड़ चुके हैं, फोर्थ लास्ट में आएगा। ठीक है, तो सेगमेंट ई को एट पर, सेगमेंट डी को नाइन पर और डेसिमल की हमें ज़रूरत नहीं है इसलिए हम डायरेक्ट सी को टेन पर कर देंगे, सेगमेंट सी को टेन पर और सेगमेंट जी को हम इलेवन पे करेंगे और लास्ट जो है डिजिट फोर इसे हम पिन नंबर ट्वेल्व पे करेंगे। तो ये Arduino की एक तरफ की जो पिन से टू से लेकर ट्वेल्व तक उसी पर कनेक्शन हो जाएगा। ओके, ये हमारा Dht11 sensor है, ये ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर दोनों सेंस करता है। इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, अगर नहीं देखा है तो वो देख लीजिए ताकि आप इस पर प्रोग्रामिंग करना आसान हो जाए। ओके, इसकी थ्री पिन्स होती है, वीसीसी, ग्राउंड और डेटा। ठीक है, तो वीसीसी जो है यहाँ पर आप जोड़ेंगे प्लस फाइव वोल्ट में। ओके, और जो डेटा है उसे हम ए जीरो पर जोड़ेंगे, ए जीरो यहाँ पर है एनालॉग पिन। ओके, और जो ग्राउंड है उसे ग्राउंड से जोड़ देंगे नेगेटिव को, ग्राउंड आप देख सकते हैं यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है इसकी वायरिंग फिनिश कर लेंगे और बहुत ही सिंपल तरीके से बता दिया है। ये है हमारा कोड जिसके थ्रू हम डिस्प्ले लेंगे टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी का Sevensegment पर। अब देखिए ज़रा यहाँ पर हमने शुरू में एक इंटीजर लिया है एक्स, एक्स की वैल्यू जो है टेम्परेचर हो सकती है, ह्यूमिडिटी हो सकती है, वो कोड के आगे हम डिसाइड करेंगे, ठीक है। और नीचे जो है इंट ए बी सी डी लिया है। देखिए जो चार डिजिट से इसको ए बी सी डी में डिवाइड कर दिया, डिजिट वन को ए, डिजिट बी जो है टू है और डिजिट थ्री जो है सी है और डी पे डिजिट फोर है, ओके। तो इन चारों वैल्यूज़ को अलग अलग हमें सेपरेट करना है और फिर डिस्प्ले करना है हमारे Sevensegment पर। और ये इंट आई, आई में एक वैल्यू ली हमने, हज़ार से तीन हज़ार के बीच में कोई भी वैल्यू ले सकते हैं या अपने अनुसार ब्राइटनेस सेट करने के लिए ले सकते हैं, ठीक है। ये मिली डिले है, ओके। आगे देखेंगे मिली डिले क्या होता है, ओके। तो हम आगे क्या करेंगे, देखिए ये डी एच टी वाला वीडियो देखा हो तो मैंने बताया था कि D H T library include करानी होगी, ठीक है। तो इससे यहाँ पर हमने हेडर फाइल इंक्लूड कर ली है डी एच टी की और ये D H T pin A zero define कर दिए हमने, ओके। और डी एच टी का एक जो है ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिया है। इसके बाद हमारे ये डिजिट्स थे, digit one, digit two, digit three और डिजिट फोर। तो देखिए डिजिट वन जो है सेवन पर जुड़ा हुआ है, फिर से कंफर्म कर लेते हैं हम। यहाँ पर डिजिट वन जो है पिन नंबर सेवन पर है, आप देख सकते हैं, ठीक है। उसी तरह डिजिट टू फोर पर है, डिजिट थ्री जो है वो थ्री पर है और डिजिट फोर जो है वो है डी ट्वेल्व पे, ठीक है। तो seven four three twelve, seven four three twelve, ठीक है। तो यहाँ पर हमने सारे डिजिट्स कर लिए, ठीक है। तो आपने वहाँ पर किसी भी सीक्वेंस में पिन्स जोड़ी हो, यहाँ पर आपको जो है इस सॉफ्टवेयर में करेक्ट करना होगा, ओके। उसी तरह से सेगमेंट ए बी सी डी जो है इन पिन्स पर कनेक्टेड है, ओके। तो इतना कनेक्ट हो जाने के बाद अब हमको क्या करना, वॉइड सेटअप सेक्शन में जाएंगे। यहाँ पर सेगमेंट्स को आउटपुट डिक्लेयर करना है, डिजिट्स को भी आउटपुट पिन डिक्लेयर करना है, सीरियल मॉनिटर बिगिन किया है और यहाँ पर आप सीरियल प्रिंट एल एन, ठीक है, यहाँ पे कोई भी मैसेज टाइप कर सकते हैं आप, यहाँ पर टेम्परेचर रीडर या Sevensegment या D H T sensor data कुछ भी लिख सकते हैं, ओके। चलिए वर्ड लूप सेक्शन में आते हैं। यहाँ पर हमने डी एच टी से डेटा रीड किया है और दो इंटीजर वैल्यू लिए, इनकी ज़रूरत नहीं है वैसे इस कोड में से हम हटा देते हैं, ओके। तो देखिएगा जो करेक्शन मैं कर रहा हूँ वो आपको कोड डाउनलोड करने के बाद करेक्शन करने रहेंगे, ठीक है। अभी चलिए देखिए एक्स की वैल्यू हमने डिफाइन की है D H T dot temperature, मतलब डी एच टी से जो टेम्परेचर की वैल्यू आ रही है उसे हमने एक्स में स्टोर कर दिया है और अब एक्स के हम चार टुकड़े कर देंगे, ठीक है, ए बी सी डी, ओके। तो यहाँ पर ये जो इसको इनेबल किया और यहाँ पर अब हम ए वैल्यू जो है ए को हम डिवाइड बाय टेन करेंगे। देखिए जैसे मान लीजिए टेम्परेचर आ रहा है हमारा थर्टी सिक्स डिग्री सेल्सियस, तो उसको अगर डिवाइड बाय टेन करेंगे तो थ्री आ जाएगा। तो ए की वैल्यू हो गई थ्री, सबसे पहले थ्री डिस्प्ले होगा। और बी का वैल्यू जो रहेगी वो जो रिमाइंडर रहेगा, मतलब एक्स को डिवाइड बाय मतलब थर्टी सिक्स को डिवाइड बाय टेन करने के बाद जो वैल्यू बचेगी मतलब सिक्स, उसको हम बी में स्टोर कर देंगे। तो इस तरह से ए बी अलग कर दिया। और सी पर हमको जो है वो देना है डिग्री, डिग्री का साइन देना है, तो इसमें ओ दे देता हूँ, स्मॉल ओ। और डी पर जो है हमें सी सेल्सियस की वैल्यू चाहिए, तो यहाँ पे मैं कोट में सी दे देता हूँ, ठीक है। तो ये देखिए ये अल्फ़ाबेट्स के ऊपर मैंने अभी वीडियो नहीं बनाया है, जैसे Sevensegment पे कोई अल्फ़ाबेट लिखना है तो उसका वीडियो अभी नहीं बनाया है, लेकिन आप समझ लीजिए कि इतना करने पर ये डिस्प्ले हो जाएगा। तो सी मतलब थर्ड डिजिट के ऊपर ओ डिस्प्ले होगा और फोर्थ डिजिट के ऊपर सी डिस्प्ले होगा, ओके। अब ये लाइट नंबर फंक्शन है, यहाँ पे हम सबसे पहले ए को कॉल करेंगे। ए मतलब पहला डिजिट, तो पहले डिजिट की वैल्यू जब ए होगी तब डिजिट वन ऑन होगा, ओके। लो मतलब ऑन, ये common cathode Sevensegment use कर रहे हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। कॉमन एनोड पे करोगे तो इस तरह से डिस्प्ले नहीं आएगा, ठीक है। तो हमने सबसे पहले क्या किया है कि लाइट नंबर ए, ए मतलब पहले डिजिट की वैल्यू कॉल की, मतलब थर्टी सिक्स है तो थ्री कॉल किया था, पहला डिजिट ऑन करना है, बाकी सभी ऑफ, ठीक है। और यहाँ पर देखिए डिले माइक्रो सेकेंड दिया है मैंने नीचे, जो आई की वैल्यू थी, ये मतलब एक सेकंड से भी कम वैल्यू होती है, मतलब एक माइक्रो सेकेंड से भी कम वैल्यू होती है, ओके। ओके, यहाँ पर जो है लाइट नंबर बी, जब बी को कॉल करेंगे तो सेकंड डिजिट को ऑन करेंगे, ओके। और लाइट नंबर सी, जब सी को कॉल करेंगे तो यहाँ पर थर्ड डिजिट को ऑन करेंगे। डिजिट को ऑन कर रहे हैं मतलब लो कर रहे हैं मतलब ऑन हो रहा है डिजिट, ओके। उसी तरह से यहाँ पर जब लाइट नंबर फोर या डी, जब डी को हम कॉल करेंगे तो यहाँ पर हमको फोर्थ डिजिट को ऑन करना है, ठीक है। और ये डिले माइक्रो सेकेंड्स है जिसमें आई की वैल्यू दी है, आई की वैल्यू हमने यहाँ पर डिफाइन कर रखी थी। तो आई की वैल्यू क्या होती है, मतलब समझ लीजिए कि माइक्रो सेकेंड के भी वन थाउजेंड पार्ट कर दिए, ओके। चलिए मिली सेकेंड के, सॉरी मिली सेकेंड के भी वन थाउजेंड पार्ट कर दिए तो वो माइक्रो सेकेंड्स हो जाएंगे, ओके। तो यहाँ पर चार डिजिट्स हमने बुला लिए हैं, <clears throat> वन बाय वन डिजिट्स को ऑन कर दिया है और अलग अलग वैल्यूज़ कॉल कर दी है। अब ये लाइट नंबर फंक्शन मैंने आपको Sevensegment की प्रोग्रामिंग से पहले ही बताया था कि लाइट नंबर फंक्शन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे बाय हार्ट कर लेना। यहाँ पर हम जो भी नंबर लिखेंगे वहाँ पर वो बाइनरी कॉल होगी। देखिए जब जीरो लिखा है तो ये वाली बाइनरी कॉल होगी, मतलब सारे सेगमेंट्स ऑन रहेंगे, केवल सेगमेंट जी जो है ऑफ रहेगा। जैसा भी अगर जीरो बनाएंगे आप Sevensegment में तो केवल सेंटर वाला जो वो डिजिट है जिसे सेगमेंट डी कहेंगे वो ऑफ रहेगा, बाकी सारे ऑन होते हैं सारे सेगमेंट्स। तो इस तरह से ये हमने बाइनरी बना रखी है। अगर पिछले वीडियोज़ आप देखेंगे ना तो आपको ये प्रोग्रामिंग आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर कोड कंप्लीट होता है, इसको मैं अपलोड करता हूँ और जैसे आप देखेंगे Arduino नैनो पे मैंने कनेक्शन कर रखा है, Arduino नैनो चूज़ किया, कॉम्पोर्ट चूज़ करेंगे और कोड अपलोड करेंगे। तो जैसे कोड अपलोड करेंगे आप देखेंगे यहाँ पर इस तरह से जैसे थर्टी सिक्स डिग्री सेल्सियस था तो ये पूरा टेम्परेचर यहाँ लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है।
बहुत ही सिंपल है, कोड आपको मिल जाएगा, मेरे ब्लॉग का एड्रेस आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा और वहाँ से जो है आप जाएंगे मेरे ब्लॉग पर, ब्लॉग पर ग्रीन कलर का बड़ा डाउनलोड बटन मिलेगा और वहाँ पे जाके यही वीडियो एक बार फिर से देखना है तो आपको ये कोड मिल जाएगा। ठीक है, तो फिलहाल यहाँ पर हम सेल्सियस में टेम्परेचर देख पा रहे हैं, इसे फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट कर सकते हैं। ओके, और अगर इस पर ह्यूमिडिटी देखनी तो कोड में थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। तो अगेन हम हमारे कोड के ऊपर आते हैं और इस कोड में हम वापस यहाँ पर आते हैं वॉइड लूप सेक्शन में और यहाँ पर जो एक्स की वैल्यू थी वो ह्यूमिडिटी कर देते हैं। यहाँ पर देखिए x equals to integer value चाहिए D H T dot humidity, मतलब डी एच टी पे जो ह्यूमिडिटी की रीडिंग है उसको इंटीजर में कन्वर्ट करके हम एक्स में स्टोर कर रहे हैं और फिर एक्स को वापस इसी तरह से ए बी पार्ट में तोड़ दिया है और यहाँ पे सी ओ डी, यहाँ पे सी की जगह हम एच कर देते हैं कि ह्यूमिडिटी दिखाई दे, एच दिखाई दे। ओके, सेम कोडिंग रहेगी। अब कोड अपलोड कर देंगे और फिर आप देखेंगे कि यहाँ पर ह्यूमिडिटी दिखाई देगी। ह्यूमिडिटी वैसे परसेंटेज में दिखाई देती है पर Sevensegment पे परसेंट का सिंबल बनाना थोड़ा मुश्किल था। दोस्तों पिछले एक वीडियो में हमने डी एच टी सेंसर का डेटा ऑलरेडी स्क्रीन पर देखना सीखा था और आज हम जो है Sevensegment डिस्प्ले पर देख रहे हैं डी एच टी सेंसर का डेटा। दोस्तों ये वीडियो मैंने सब्सक्राइबर्स की रिक्वेस्ट पर बनाया है। आई होप आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें और कमेंट करना न भूलें। Thank you very much. Have a good day. Love you all.